हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है मेरे चैनल पे। तो सबसे पहले तो मैं आपसे माफ़ी मांगना चाहूँगा, मैंने गलती से गलत नोटिफिकेशन की वीडियो बना दी, इसके लिए I am really sorry. मेरे को इतनी इन्फॉर्मेशन आई थी बस कि DRDO में साइंटिफिक रिक्रूटमेंट आई है SCIENTIST B की, पर मैंने एडवर्टाइजमेंट ध्यान से नहीं देखा और मैंने ये पुराना वाला नोटिफिकेशन की वीडियो बना दी, तो सॉरी इसके लिए, I am really really sorry. पर हाँ, आपकी रिक्रूटमेंट ज़रूर आई है। आ, इसकी स्टार्टिंग एप्लीकेशन डेट स्टार्ट नहीं है, वो मैं कहाँ आई है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे आपकी देखिए नई रिक्रूटमेंट आई है, ये देखिए आप एडवर्टाइजमेंट नंबर 145। मैंने गलती से इसकी बना दी थी, ये लास्ट ईयर की वैकेंसी है पर ये अभी की आ रखी है और ट्वेंटी थर्ड मई को इसका लास्ट अपडेट आया था, यानी ट्वेंटी फिफ्थ मई को। इसके बाद से कुछ इसके बारे में अभी तक नहीं बताया गया, पर ये रियल में आपकी एडवर्टाइजमेंट है और मुझे बनानी इसकी चाहिए थी, पर मैंने गलती से किसी और की बना दी, तो उसके लिए दोबारा मैं सॉरी बोलना चाहूँगा, आप प्लीज़ मुझे माफ़ कीजिएगा। पर हाँ, अभी इसकी स्टार्टिंग डेट स्टार्ट नहीं हुई है, जब भी स्टार्ट होगी वो मैं आपको ज़रूर बता दूंगा। टिल then आप ये देख लीजिए कि कितनी वैकेंसी आपकी आने वाली है। तो 181 टोटल वैकेंसीज़ हैं, जिसमें मैं केमिस्ट्री की बात कर लूँ तो केमिस्ट्री में आपकी सिर्फ एक वैकेंसी है यूआर कैटेगरी में, और ओबीसी में दो, एससी में एक, एसटी में एक, और टोटल फाइव वैकेंसी है आपकी। सेम क्वालिफिकेशन आपको MSc CHEMISTRY चाहिए और एक valid GATE score in chemistry, यानी आपके पास एक GATE SCORE भी होना चाहिए और MSc CHEMISTRY भी आपके पास होनी चाहिए। अब इसमें वही है कि एज आपकी 28 ईयर तक काउंट की जाएगी और ओबीसी की थर्टी फर्स्ट और एससी एसटी में 33। अब इस रेडी दे रखा है यहाँ पे, तो इस लिंक से जाके आप अप्लाई कर सकते हैं, पर अभी इसका लिंक ओपन नहीं हुआ होगा और ये ओपन होगा तो इसके 21 दिन तक आप फॉर्म भर सकते हैं। और स्क्रीनिंग कैसे होगी, एलिजिबल एलिजिबल सॉरी स्क्रीनिंग और शॉर्ट लिस्टिंग कैसी होगी, eligible candidate will be short listed on the basis of GATE score in the ratio of one by ten subject to their ability in order to discipline wise category wise merit list. तो एक मेरिट लिस्ट बनाई जाएगी जिसमें आ, मतलब एक सीट पे 10 बच्चे बुलाए जाएंगे। The short list candidate will be asked to confirm their willingness to appear for the interview, और उसके बाद इंटरव्यू होगा और फिर इंटरव्यू की डेट बता दी जाएगी। तो यानी यहाँ पे आप देखेंगे कोई एंट्रेंस टेस्ट नहीं है, सीधा आपके GATE SCORE के बेसिस में एक लिस्ट लगाई जाएगी और उन बच्चों को सीधा इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। सिलेक्शन प्रोसेस यहाँ पे लिखा हुआ है, the short list candidate on the basis of GATE score will be required to appear in the personal interview to be held at Delhi और एनी अदर प्लेस। तो वही है कि GATE SCORE के बेसिस में इंटरव्यू होगा और तब जाके आपका क्या कहते हैं सिलेक्शन होगा। The final selection of the candidate will be purely on the basis of discipline wise merit of aggregate 80% of the GATE score and 20% of the personal interview. तो यानी 80% आपका GATE SCORE काउंट होगा, 20% आपका पर्सनल इंटरव्यू काउंट होगा। तो कहने का मतलब है कि इसमें प्योरली ये जो आपकी वैकेंसी है ये GATE SCORE के बेसिस में ही आ, मतलब आप भर सकते हैं। आप पे गेट क्वालिफाई है तभी आप भर सकते हैं और गेट स्कोर भी आपको बहुत अच्छा होना चाहिए, क्योंकि जैसे कि आप देख रहे हैं आपकी केमिस्ट्री में वैकेंसी सबसे कम है, तो जाहिर सी बात है टॉप 100 वालों के ही ज़्यादा चांसेस हैं होने के। बाकी अगर आपको थोड़ी सी भी उम्मीद है या आप भरना चाहते हैं इस फॉर्म को तो आप भर सकते हैं। और इसमें फ़ीस तो कम ही रहती है गवर्नमेंट फॉर्म्स की, लाइक DRDO की। तो मैं आपको फ़ीस बता देता हूँ, अगर एप्लीकेशन फ़ीस कहीं लिखी हो तो वो भी एक बार देख लेते हैं। तो एप्लीकेशन फ़ीस आपकी, एप्लीकेशन फ़ीस ये आपकी लिखी हुई यहाँ पे देखिए, जनरल की फ़ीस आपकी हंड्रेड रुपीज़ है, बाकी S C S T P W D and woman candidate के लिए कोई फ़ीस नहीं है। तो ये आपका एक पूरा क्राइटेरिया है। तो केमिस्ट्री में फाइव सीट है, फिजिक्स की बात करें तो टेन सीट्स हैं और बाकी मैथमेटिक्स में टू सीट्स हैं। तो इस टाइप से इसकी नंबर ऑफ़ सीट्स अवेलेबल है और ये ट्वेंटी ट्वेंटी थ्री का ही एडवर्टाइजमेंट है। तो सॉरी, मैंने पहले वाले के लिए जो बना दिया था वो गलती बनाई थी, दोबारा मैं आपसे माफ़ी माँगता हूँ। बाकी जब इसकी एग्जैक्ट डेट यानी जब ये ओपन हो जाएगा इसके लिए मैं आपको दोबारा एक वीडियो बना के दूंगा। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आगे भी ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए चैनल सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। Thank you.